राधे राधे मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके साथ में बहुत ही बढ़िया सी एक रेसिपी शेयर कर रही हूँ। सर्दियों की स्पेशल है bathua और चना का साग। एक बार मेरी इस तरीके से बना के देखो, आप उंगलियाँ चाटोगे। तो यहाँ पर हमने लिया है, जितना हमने chane ka saag लिया है उसका जस्ट हमने आधा लिया हुआ है bathua ka saag, या कह सकते हो आधे से भी कम। तो यहाँ पर हमने चने की दाल को नमक के साथ थोड़ा सा प्रेशर कुक कर लिया था पहले ही, जिससे कि जो हमारा साग बनाने का प्रोसेस है ना वो थोड़ा सा आ, मतलब फास्ट हो जाए, ज़्यादा टाइम ना लगे, क्योंकि चने की दाल को पकने में काफ़ी टाइम लगता है। तो मैंने तीन चार सीटी लगा ली थी पहले ही, और अब मैं इसे लोहे की कढ़ाई में पलट दिया है मैंने थोड़े से पानी के साथ में। जब थोड़ी देर पाँच मिनट हम कढ़ाई में भी दाल को पका लेंगे, उसके बाद bathua और चना जो है कटा हुआ इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और पहले इसे दो मिनट के लिए इस तरीके से अच्छे से पानी में मिक्स करेंगे और इंतज़ार करेंगे कि जो हमारा bathua और चना है वो जल्दी से पानी में थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और क्वांटिटी में कम हो जाए। तो उससे क्या होगा, आपको अंदाज़ा लग पाएगा आगे का प्रोसेस करने का कि ये साग कितना रह गया है, क्योंकि हरा साग है तो अभी तो ये इतना सारा दिख रहा है, पक करके ये बहुत थोड़ा सा रह जाएगा। देखिए कितना कम हो गया ना दो मिनट बाद। तो दो मिनट बाद मैं गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर दूंगी। पानी देखो बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि पानी हम बाद में इसमें एडजस्ट करने वाले हैं। चने की दाल को बस इतना पकाना होता है कि वो फूल जाए अच्छे से, थोड़ी सी फट जाए, बहुत ज़्यादा गलाना नहीं होता है। अब यहाँ पर एक बोल लिया है हमने, इसमें लेंगे हम दो से तीन चम्मच गेहूं का आटा या मक्की का आटा या फिर बेसन, तो कुछ तीनों में से कोई भी आप ले सकते हो। इसमें हम पानी डाल करके इसका एक एकदम पतला सा घोल बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर जो घोल बना रहे हैं इसमें गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए। साथ ही साथ में आपको ध्यान देना है कि आटा भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपको आइडिया नहीं है तो आटा आप पहले कम ही लें। अगर साग कम बना रहे हैं तो अगर मैं आगे बताऊंगी कि किस तरीके का लगे तो आप दोबारा आटा घोल के भी उसमें डाल सकते हो। अगर पहले आटा आप ज़्यादा डाल दोगे ना तो फिर आप उसे ठीक नहीं कर पाओगे और आटे आटे का ही स्वाद आएगा उसमें। तो यहाँ पर इसे हो गए हैं पाँच से सात मिनट पकते हुए मीडियम फ्लेम में साग को। तो यहीं पर हम डाल देंगे ये अपना घोल और अब हम इसे फ्लेम को थोड़ा सा लो मीडियम कर लेंगे क्योंकि आटा डाला है तो जल्दी से थिक हो जाएगा। अब इसे इस तरीके से हम मिलाएंगे और यहीं पर हम पानी डालकर कंसिस्टेंसी एडजस्ट करेंगे। साथ ही साथ पानी थोड़ा ज़्यादा रखेंगे जिससे जो साग है उसे हम बढ़िया तरीके से आठ दस मिनट तक पका पाएँ, जिससे जितना आप इसे पकाओगे साग का जो टेस्ट है, जो कलर है, उतना अच्छा आएगा। अभी आपको ये सफ़ेद सफ़ेद लग रहा होगा दिखने में, लेकिन जैसे ये पकेगा ये इसका कलर एकदम बढ़िया हो जाएगा। और जो ये आटे का घोल होता है बाइंडिंग का भी काम करता है। अब इस तरीके का जो मथनी होती है ना, जिससे हम सरसों का साग वगैरह मथते हैं, घोंटते हैं, तो इस तरीके का ले लीजिए। आपके पास जो भी Masher हो वो ले लो, अगर नहीं है तो चम्मच से ही आप लगातार मैश कर सकते हो इसे थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए।
तो मैं इसे अब इस तरीके से चलाते हुए ही पकाऊंगी। जैसे जैसे ये मिक्स होगा, घुटेगा, पकेगा तो आप देखेंगे कि साग जो है हमारा चिकना हो जाएगा और अच्छे से हरा हो जाएगा। आपने यहाँ एक चीज़ नोटिस की, जो हमारा साग है वो कितना हरा है, बिल्कुल भी कलर इसका चेंज नहीं हुआ है। तो इसके लिए आपको करना ये है कि साग को खुला ही पका पकाना है, कभी भी किसी भी स्टेज पे कवर नहीं करना है। अगर आप कवर कर देंगे साग काला पड़ जाएगा, उसका टेस्ट एकदम बेकार आएगा, खाने में जो टेस्ट है वो भी बदल जाता है। बराबर मैं मैश कर रही हूँ। अब आप देख रहे हो दाल बिल्कुल भी कहीं दिखाई नहीं दे रही होगी, दाल इसमें मैश हो गई है और साग में आटा भी एकदम जितना पड़ना चाहिए उतना ही है, जिसकी वजह से हमारा साग बिल्कुल सफ़ेद नहीं हुआ है। bathua डालने की वजह से इसका स्वाद तो बढ़ ही गया है, चिकनापन बहुत ही अच्छा आ गया है, जिससे जो हमारा साग है ना बहुत ही उम्दा क्वालिटी का बन के तैयार हुआ है। तो अब इसे हमने इतना घोंट लिया है कि दाल इसमें अब जहाँ तहाँ ही दिख रही है। अब इसमें फ्लेम को हाई करके खूब अच्छे से इसे बराबर चलाते हुए पकाएंगे। अगर आप चलाएंगे नहीं तो जो आटा रहता है ना वो नीचे लगना शुरू हो जाता है तली में और फिर जलने लगता है। इसलिए आपको इसे बराबर चलाना है, गैस की फ्लेम को हाई रखना है, एकदम गाढ़ा गाढ़ा बनाएंगे, बिल्कुल थिक। तो अब यहाँ पे जो गाढ़ा पतला का जो सीन है ना वो आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। अगर आपको थोड़ा सा पतला पसंद है तो आप ऐसा कर सकते हो। मैं यहाँ थोड़ा सा इसे गाढ़ा ही बनाने वाली हूँ। तो देखो लोहे की कढ़ाई में बनाया है तो कढ़ाई में बने साग की बात ही अलग है। जब साग हमारा पक जाए तो उसे उतार के नीचे रखेंगे। यहाँ पर हम लेंगे काफ़ी सारा सरसों का तेल और इसमें डालेंगे बहुत ढेर सारी, ढेर सारी का मतलब दो तीन चम्मच भर के कटी हुई लहसुन। जब लहसुन का कलर इस तरीके का हो जाए तो ये तड़का डाल देंगे हम इसमें और मिक्स कर देंगे। अब जो साग है इसे आप बाजरे की रोटी के साथ खाइए या मक्की की रोटी के साथ में खाइए, एंजॉय कीजिए। मिर्च के अचार के साथ में, मूली के सलाद के साथ में बहुत कमाल का लगता है ये चना और bathua ka saag. मुझे उम्मीद है वीडियो आपने एंजॉय किया होगा, तो ज़रूर इसे लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब।